तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आपका pan card Aadhaar card से कैसे लिंक कर सकते हैं, या फिर कह सकते हैं Aadhar card pan card से कैसे लिंक कर सकते हैं। ये करना ज़रूरी है। थर्टी फर्स्ट मार्च अभी लास्ट डेट है, बहुत पहले टाइम दिया हुआ था लास्ट डेट लास्ट डेट, लेकिन किसी ने ये नहीं सुना और आज की डेट में एक हज़ार दे के आपको ये काम करना करवाना पड़ेगा। अगर नहीं करवाते तो फिर इकतीस मार्च के बाद आपका pan card जो है वो डीएक्टिव हो जाएगा, मतलब निष्क्रिय हो जाएगा। बाद में अगर वो ही आप डीएक्टिव pan card कहीं यूज़ करते हैं बैंक में या फिर कहीं पे पैसे के लेन देन में ऑनलाइन में, तो फिर वहाँ पे आपको पेनल्टी दे सक देनी पड़ सकती है दस हज़ार। तो दस हज़ार ना देना पड़े इस वजह से अभी एक हज़ार में करवा लीजिए ये लिंक। तो कैसे करना है इस वीडियो में मैंने आपको पूरा स्टेप बताया। लास्ट वीडियो इस टॉपिक पे बनाया था, लेकिन वहाँ पे मैंने प्रोसेस नहीं सब बताई थी पेमेंट वाली। तो अभी मैं पेमेंट वाली पूरी प्रोसेस बताऊंगा, हर एक चीज़ बताऊंगा जो आपको करनी है अभी थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले। तो ये वीडियो पूरा देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, खास अपने फ्रेंड को भी शेयर कीजिए जिससे को ये pan card और Aadhar card दोनों चीज़ें वो तो करना ही है। जो पेमेंट मतलब pan card Aadhar card है तो वो तो करना ही है, बाद में दिक्कत हो सकती है, इस वजह से अभी कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले बता कभी वीडियो लाइक नहीं किया, लाइक के लिए साथ साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो अब चलते हैं मेन टॉपिक की ओर। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको दो वेबसाइट पे आप जा सकते हो। वेबसाइट एक ही है, लेकिन आप ई पोर्टल भी आप सर्च कर सकते हो या फिर इनकम टैक्स आप लिख लीजिए, यही वेबसाइट आपको देखने को मिलेगी। तो मैं यहाँ पे इनकम टैक्स पे जाके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जैसे क्लिक करते हैं income tax dot G O V dot in, उस पर क्लिक करना है और नीचे चले आना है। और इसके बाद यहाँ पे मैंने स्टेटस कैसे चेक करना है, लास्ट एक वीडियो बना के बताया था जहाँ पे आप देख सकते हो। तो अभी देखिए लिंक आधार करना है, वो भी उस वीडियो में मैंने बताया, लेकिन पूरा प्रोसेस नहीं बताया। आज के इस वीडियो में मैं पेमेंट कैसे करना है वो सब कुछ बताऊंगा। तो यहाँ पे लिंक आधार पे हम क्लिक करते हैं और यहाँ से यही वेबसाइट आ जाती है ई पोर्टल, जो मैंने आपको बताया। ई पोर्टल पे आप जा सकते हो और इनकम टैक्स की जो ऑफिशियल वेबसाइट वही है, कोई और नहीं है। तो सिंपली यहाँ से हम आ चुके हैं। यहाँ पे इस टाइम थोड़ा लोडिंग हो सकता है क्योंकि यहाँ पे अभी थर्टी फर्स्ट डेट है लास्ट मार्च की, तो बहुत सारे फ्रेंड इस वेबसाइट पे आके ये काम कर रहे हैं, इस वजह से थोड़ा सर्वर में डाउन जा सकता है। चाहे आपका इंटरनेट कनेक्शन अच्छा हो तो भी थोड़ा टाइम लग सकता है। तो देखिए मेरा तो लगभग लगभग एक मिनट हो चुकी है यहाँ पे इसी एरिया के हिसाब से। तो तो आपको ज़्यादा टाइम ना भी लगे, लग भी सकता है, दोनों चीज़ हो सकती है। तीन स्टेप में आप कंप्लीट कर सकते हो अपना वेरिफिकेशन, मतलब लिंक कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको जो है वो एंट्री करना है यहाँ पे pan card नंबर और फिर Aadhar card नंबर, वो दोनों एंट्री करके यहाँ पे सिंपली आपको नीचे जो वैलिडेट है उस पर आपको क्लिक करना है। तो फटाफट यहाँ पे जो pan card नंबर और Aadhar card नंबर दोनों एंट्री यहाँ पे कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने pan card नंबर और साथ साथ में Aadhar card नंबर यहाँ पे डाल दिया है। आप सिंपली नीचे आपको जाना है। तो यहाँ पे सिंपली आपको वैलिडेट पे क्लिक करना है। तो फटाफट यहाँ पे क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, वो है continue to pay through e pay tax, तो उस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा वो मैं आपको दिखाता हूँ। बट उससे पहले यहाँ पे आपको ओके यहाँ से आपको फिर से Pan card नंबर डालना होगा और कंफर्म दो बार मतलब Pan card नंबर दो बार डालना है। यहाँ पे वही Pan card नंबर डालना है, फिर से वही Pan card नंबर दूसरी बार यहाँ पे डालना है और फिर यहाँ पे मोबाइल जो Aadhar card पे रजिस्टर है या फिर मोबाइल नंबर है आपका रजिस्टर Pan card में, वो यहाँ पे डाल देना है। तो फटाफट ये तीनों चीज़ हम डाल देते हैं। तो यहाँ पे मैंने Pan card नंबर डाल दिया है, यहाँ पे फर्स्ट में हाइट देखने को मिलेगा और दूसरे में यहाँ पे Pan card देखने को मिलेगा, लेकिन दोनों मैच होने चाहिए, मतलब सेम होने चाहिए। इसके नीचे आपको मोबाइल नंबर भी डालना है, तो यहाँ पे नीचे मोबाइल नंबर भी मैंने एंट्री कर दिया। फिर सिंपली यहाँ पे कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है, तो फटाफट यहाँ पे क्लिक करते हैं। फिर इसके बाद यहाँ पे ओटीपी आएगा मोबाइल नंबर पे, वो यहाँ पे एंट्री करना है। तो यहाँ पे वो जो मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा वो पंद्रह मिनट के अंदर अंदर आपको करना है और तीन बार ही आप आ, सही डालिए, वरना गलत डालोगे तो दिक्कत हो सकती है। तो आपको यहाँ पे ओटीपी डाल देना है। यहाँ पे मैंने ओटीपी एंटर कर दिया और सिंपली यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। ओटीपी वेरीफाई हो चुका है और यहाँ पे लिखा आ चुका है ग्रीन कलर में you have successfully verify through mobile OTP. और यहाँ पे Pan card नंबर आ जाएगा और यहाँ पे नाम आ जाएगा, पूरा नाम नहीं आएगा लेकिन थोड़ा बहुत अंदाजा आपको मिल जाएगा। तो सिंपली यहाँ पे नीचे चले आना है और यहाँ से कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो कंटिन्यू करते हैं। फिर आपको ये फर्स्ट वाला सेलेक्ट करना है। हालांकि यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलेंगे, तो तीन में से आपको यहाँ पे सिंपली फर्स्ट वाला ही करना है, इनकम टैक्स। तो प्रोसेस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे असेसमेंट ईयर आएगा, तो आपको यहाँ पे जो लेटेस्ट अभी चल रहा है बाईस तेईस वही करना है, सॉरी तेईस चौबीस वही करना है। इस तरह से सेलेक्ट कर लीजिए। फिर यहाँ पे इस तरह से आना चाहिए तेईस चौबीस और साथ साथ में यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर तो बाईस तेईस और असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद नीचे सेलेक्ट पे जाके आपको यहाँ पे अदर रिसिप्ट पे क्लिक करना है, जो पाँच सौ लिखा है उस पर आपको क्लिक करना है। तो इतना करने के बाद आपको नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपको नीचे चले जाना है। तो यहाँ पे देखिए जो टैक्स वगैरह यहाँ पे सब कुछ पेनल्टी वगैरह है और पेनल्टी अदर्स में एक हज़ार ऑटोमेटिक बाय डिफॉल्ट आ चुका है। तो ये पे आपको पेमेंट करना पड़ेगा। तो पेमेंट करने के लिए यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर इसके बाद आपको यहाँ पे लास्ट एंड फाइनल स्टेप है पेमेंट का, उस पर आपको आ, मतलब वो स्टेप करना होगा। तो न्यू पेमेंट पे नीचे जाते हैं और बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे दिए हैं, net banking, debit card, pay at bank counter, R G R T G S N E F T, Paytm, यहाँ पे पेमेंट गेटवे। तो यहाँ पे मैं डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर सकता था, तो यहाँ से मैं डेबिट कार्ड करूँगा तो भी हो जाएगा, लेकिन डेबिट कार्ड में दिक्कत ये आ रही कुछ बैंक्स यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ से आपको साइड वाले यहाँ पे लास्ट में ऑप्शन आ जाता है, क्योंकि एस बी आई भी नहीं है यहाँ पे, नेट बैंकिंग पे जाते हैं तो भी एस बी आई नहीं है। तो यहाँ पे देखिए मैं नेट बैंकिंग में जाता हूँ तो भी बहुत सारे ऑप्शन मतलब बैंक्स है, लेकिन एस बी आई नहीं। मेरा एस बी आई का अकाउंट है, आप देख सकते हो। अदर बैंक में जाएंगे तो भी नहीं होगा। तो आपको लास्ट वाला यहाँ पे ऑप्शन सेलेक्ट करना है, पेमेंट गेटवे। यहाँ पे तीन ही बैंक दिए है, केनरा, फेडरल और कोटक। लेकिन आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, कोई भी बैंक में हो आपको सिंपली जो मैं प्रोसेस कर रहा हूँ वही करनी है। तो मैं यहाँ पे केनरा को सेलेक्ट करके कंटिन्यू यहाँ पे कर लेता हूँ। कंटिन्यू जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नेक्स्ट जो ऑप्शन आएगा वो यहाँ पे आएगा नेक्स्ट जाना है, मतलब पे नाउ पे क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पे ये जो टर्म एंड कंडीशन इसको एग्री करना है, फिर नीचे सबमिट टू बैंक पे क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन कुछ मिलेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ। बट अगर एस बी आई में अकाउंट है तो भी दिक्कत नहीं, क्योंकि वहाँ पे आप डेबिट कार्ड में जाते हैं तो एस बी आई का ऑप्शन ही नहीं है, तो कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिंपली यहाँ से debit card select, credit debit card select कर सकते हो, नेट बैंकिंग, यूपीआई, व्हाट्सअप वगैरह वगैरह यहाँ पे ऑप्शन दिए। तो फिलहाल केनरा भले सेलेक्ट है, लेकिन हम क्या यहाँ से मैं एस बी आई का ही यूज़ करने वाला हूँ। तो यहाँ पे कार्ड यहाँ पे एंट्री कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने कार्ड नंबर डाल दिया, फिर एक्सपायरी डेट जो है वो यहाँ पे सीवी नंबर डाल दिया, फिर नेम ऑफ कार्ड जो नेम है कार्ड में वही यहाँ पे डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको प्रोसेड पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे प्रोसेड पे क्लिक करते हैं। Save to save and continue, continue save without, यहाँ पे कार्ड हमें सेव नहीं करना तो कंटिन्यू विदाउट सेविंग पे हम क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे एक ओटीपी आएगा हमारा रजिस्टर नंबर पे, वो यहाँ पे डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने ओटीपी डाल दिया, सिंपली मेक पेमेंट पे हम क्लिक करते हैं। हो सकता है आपको ये जो पेमेंट का ऑप्शन है शायद हाइट देखने को मिल सकता है, लेकिन सिंपली जैसे पेमेंट करना है ओटीपी के थ्रू वैसे आपको करना है। तो थोड़ा यहाँ पे वेट करते हैं, हमारा पेमेंट में भी सक्सेसफुली हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे मे भी हमारा सक्सेसफुली हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिए, यहाँ पे आ, आप वही डेबिट कार्ड यूज़ किए करें, क्रेडिट डेबिट कार्ड जिसमें आपका जो ई कॉमर्स पेमेंट के लिए आ, जो ऑप्शन होता है वो इनेबल हो। डिसेबल होगा तो नहीं होगा, क्योंकि मेरे पंजाब में एटीएम में मैं ऑनलाइन पेमेंट नहीं कर सकता, क्योंकि वो किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट पर नहीं कर सकता। सिर्फ मैं एटीएम में पैसे निकाल सकता हूँ, वही कर सकता हूँ और कुछ नहीं कर सकता। तो ऐसे डिसेबल होगा तो फिर पेमेंट नहीं होगा, वो फेल ही हो जाएगा। तो मेरा यहाँ पे एसबीआई में ऐसा नहीं था, इस वजह से हो चुका है। मतलब S B I S B I इस एटीएम में, बहुत सारे एटीएम में हो सकता है। तो पेमेंट कंप्लीट हो चुका है। आप सिंपली यहाँ पे डाउनलोड जो चालान है वो आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। तो फटाफट ये डाउनलोड भी कर लेते हैं। तो चलिए यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं। फिर इसके बाद एक स्टेप और करना है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। पहले एक बार इसको दिखा देते हैं। तो मैंने डाउनलोड कर दिया चालान और फिर यहाँ पे बैक चले आते हैं। तो मैं ये हाइड करके दिखाता हूँ। जो मेन चीज़ है वो यहाँ पे आप जाते हैं होम पेज पे वापस, और यहाँ पे होम पेज पे जाने के बाद जो चीज़ है वो दिखाता हूँ। तो वेरी मतलब पेमेंट हो जाएगा, तो इसका मतलब ये नहीं कि वेरीफाई हो चुका है, ऐसा नहीं है। लिंक आधार पे आपको जाना है या स्टेटस पे आप लिंक आधार स्टेटस पे जाके देख सकते हो। लेकिन एक बार यहाँ से सॉरी लिंक आधार पे नहीं जाना, लिंक आधार स्टेटस पे जाना है, बाद में जाना है लिंक आधार पे, अभी वो काम करना बाकी है, लेकिन कब करना है वो भी मैं आपको अभी बता रहा हूँ। लिंक आधार स्टेटस पे एक बार चेक कर लेते हैं कि क्या हमारा हमारा Aadhar card pan card से लिंक हुआ या नहीं, वो देख लेते हैं, या फिर कह सकते हैं कि Aadhar card या pan card एक दूसरे से लिंक हुआ या नहीं। तो यहाँ पे pan card नंबर और Aadhar card नंबर वापस यहाँ पे एंट्री कर देना है स्टेटस चेक करने के लिए। तो ये तो मैंने पहले भी बताया है लास्ट वीडियो में। तो यहाँ पे मैंने जो pan card और Aadhar card नंबर डाल दिया, simply very view link Aadhaar status पे क्लिक करते हैं। देखिए अभी लिखा लिखा लिख के आया है PAN is not link with Aadhaar link, अभी नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे मेन चीज़ अभी बाकी है। लिंक आधार यहाँ पे क्लोज कर लेते हैं और यहाँ पे हम जाते हैं वापस होम पेज पे। तो होम पेज में आने के बाद वापस जो हमने पहले प्रोसेस की लिंक आधार, उस पर आपको क्लिक करना है। लेकिन ये कब करना है मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन इस बार फिर से चेक कर लेते हैं यहाँ पे क्या आता है, क्या स्टेप आते हैं वो भी हम दिखा देते हैं। यहाँ पे मैंने Pan card और Aadhar card नंबर डाल दिया, फिर नीचे चलते जाते हैं। यहाँ पे मैंने pan card Aadhaar card number डाल के यहाँ पे वैलिडेट पे हम क्लिक करते हैं। वैलिडेट पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन मिले, your payment detail are verified, please click on the continue process with the submit Aadhaar card. तो यहाँ पे देखिए हमारा जो अभी इस तरह से ऑप्शन आया है, ये जो ऑप्शन आना ज़रूरी है। पहले आप पेमेंट पूरा कर दीजिए, फिर आपको वापस लिंक आधार वाले जो स्टेटस में आना है वहाँ पे Pan card और Aadhar card नंबर डाल दीजिए, फिर ये वाला ऑप्शन आना चाहिए। तो चलिए यहाँ पे ये नहीं आता तब तक आपको वेट करना है, कुछ टाइम के बाद छः से सात दिन भी लग सकते हैं, तो उसके बाद चेक करते रहना आपको, ठीक है। पेमेंट करने के बाद आपको इस वाले ऑप्शन पे तो आना ही है लिंक आधार पे, क्योंकि अभी जो करना है तो वो लिंक आधार अभी ही करना है। लिंक पहले आपने आधार लिंक नहीं किया, पहले पेनल्टी भरी, ठीक है। तो अभी जो करना प्रोसेस है वो लिंक आधार करना है, मतलब आधार से Pan card link करना है। सॉरी मैं क्या बोल रहा हूँ कब से, लेकिन ऐसा करना है, ठीक है। मतलब जो Pan card से लिंक Aadhar card link करना है या फिर Aadhar card Pan card से लिंक करना है, लेकिन ये स्टेप नहीं आएगा स्टार्टिंग में। पहले आपको लिंक आधार पे क्लिक करेंगे तो पेमेंट वाला ही प्रोसेस करना पड़ेगा। पेमेंट करने के बाद आपको दस पंद्रह मिनट वेट कर सकते हैं या फिर आप चेक भी कर सकते हो तुरंत, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ऐसा आ जाता है तो फिर आप कंटिन्यू कर लीजिए यहाँ पे। तो कंटिन्यू करने के बाद फिर से यहाँ पे Pan card और वो Aadhar card नंबर यहाँ पे आ जाएगा, जो कि आना ज़रूरी है। और ये तभी आएगा जब आप पेमेंट कंप्लीट करते हैं, पहले वाला प्रोसेस कंप्लीट करते हैं। तो तो name as per Aadhaar, Aadhaar पे जो नाम है वो आपको यहाँ पे डालना है। फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर, आधार का मोबाइल नंबर जो लिंक है वो यहाँ पे डालना है। तो फटाफट वो भी डाल देते हैं यहाँ पे। यहाँ पे मैंने जो name as per Aadhaar card, जो Aadhar card पर नेम है वही डाल दिया, लेकिन कैपिटल है तो कैपिटल, स्मॉल है स्मॉल, इस तरह से आप डाल दीजिए, ठीक है। फिर मोबाइल नंबर जो लिंक है वो यहाँ पे मैं डाल दिया और सिंपली नीचे चले आ रहा है। और ये जो दो ऑप्शन है वो ध्यान से देखना है, ये तो करना ही करना है, लेकिन ये उसी फ्रेंड को करना है जिसका यहाँ पे एक I only year of birth in Aadhaar. Aadhaar card पे सिर्फ और सिर्फ बर्थ ईयर है, साल ही है, तारीख नहीं है, तो फिर आपको ये सेलेक्ट करना है। अगर पूरी तारीख ही है तो फिर ये सेलेक्ट नहीं करना है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। सिर्फ यही सेलेक्ट करके आपको कंटिन्यू लिंक आधार पे क्लिक करना है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ आ, साल ही है, डेट नहीं है, तो फिर ये दोनों कर लेना है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। मेरे केस में तो पूरी डेट ही है तो कोई दिक्कत नहीं है। मैं यहाँ पे एक ऑप्शन सेलेक्ट करूँगा, फिर लिंक आधार पे हम क्लिक करते हैं। अब क्लिक किया तो फिर से एक ओटीपी जाएगा, वो अब ओटीपी उस नंबर पे जाएगा जो Aadhar card में लिंक है नंबर, उस नंबर पे जाएगा। तो वो यहाँ पे ओटीपी आता है, वैसे यहाँ पे डाल के नेक्स्ट प्रोसेस कर लेते हैं। सो यहाँ पे मैंने वो ओटीपी मुझे मिल चुका है, तो यहाँ पे मैं वैलिडेट पे अब क्लिक करता हूँ। तो ये जो ओटीपी है वो इस टाइम के अंदर अंदर आपको डालना होता है। तो चलिए वैलिडेट पे हम क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे देखिए फाइनली आ चुका है, your request Aadhaar PAN link has been set U I A sorry U I D A I for validation, please check the status later by clicking on link Aadhaar status link on home page. तो फाइनली हमारा लिंक हो चुका है और ये मैसेज आना चाहिए, तब आपका काम हो जाएगा। तो बस इतना करना है, फाइनल काम हो चुका है। तो यहाँ पे ओके करते हैं और ओके करने के बाद आपको यहाँ पे होम पेज पे लेके जाएगा।
तो बस इतना करना है। अभी एक हज़ार में हो जाएगा, वरना बाद में दिक्कत हो सकती है, एक दस हज़ार भी देने पड़ सकते हैं अगर निष्क्रिय हो जाएगा और यूज़ करते हैं आप तो। तो ये चीज़ था, ध्यान रखना है। होप सो आज का वीडियो आपको पसंद लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching, bye.